जहिंद दोस्तों आज का कलाट्त जीकेजियस का नेस्ट पाट लेका हैं यानि वैसे प्रश्णों को चुना-गया दोस्तों जो कि हर एक जाम यहां Say यह तो चलिए दोस्तों आज का सरे संदेह ना वर किया जाता है तो भारत और अमेरिकाइकि बीच में जो इुद अभ्यास किया जाता है ऐसे ब्रजपहारा है, सब्सक्स के किया जाता है तो भारत और किर्गिस्तान के बीच बोंगो सागट अभ्यास किसके किसके बीच किया जाता है तो भारत और बंगलारेश लामितिय ब्यास किसके किसके बीच किया जाता है तो भारत और सेसेल्स के बीच लामितिय ब्यास किया जाता है नेश्ट देखिएगा प्रमुख युदाव्यास किस देश में होता है इदरे कनाल खंजर युदाव्यास जो खंजर युदाव्यास है वो भारत और किर्गिस्तान कि बीच में खंजर युदाव्यास होता है पास एक एक्स अभ्यास यानि कि जो पास एक्स जो अभ्यास है पास एक्स अभ्यास जो है वो भारत और रूस के बीच में किया जाता है वरुण अभ्यास तो वरुण अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में वरुण युदाव्यास किया जाता है स्लिनेक्स अभ्यास भारत और सिलनकाइक के बीच में स्लिनेक्स इद अभ्यास किया जाता है लामितिय अभ्यास तो भारत और सिल्स के बीच में जो लामितिय इद अभ्यास किया जाता है खार्पेट अभ्यास भारत और इंडोनिस्या के बीच में भारत और इंडीनिस्या के पlingsफ जाता है खंजरिद अभयास वारत किर्किस्टान पासेक शब्यास भारत रूस हज़ों अब्यास भारत और फ्रांस HC सब्यास virtual अब्यास भारत कर दे .....च अने शुण देखिएगर बली कतन अब्यास अमेरिकाय ओर फिलिपिन्स के विच किया जाता है अमेरिकाय ओर फिलिपिन्स बली कतन अब्यास किया जाता है सिम्बेक्स इद अब्यास किया जाता है वायव सक्ति अब्यास भारत और फ्रांस कि बीच में वाये शक्ति उटर्यात किया जाता है चीन लुर्ट की बीच में चिरू इउदर्यास किया जाता है धार्म गार्जेन अभ्यास भारत और जपान के बीच में भारत और जपान के बीच में जो धार्म गार्जेन अभ्यास किया जाता है अजे वार्यर अभ्यास भारत और बिटेन के बीच में अजे वारियर अभ्यास किया जाता है को कर सकती अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच को कर सकती अभ्यास किया जाता है नेश देखिएगा दोस्तों प्रशह संख्या दो मानों सरीर का रशानी कर खाना श्रहता है और यक्रित का जो रंग होता है किस रंग का होता है गहरा लाल भूरा होता है यक्रित का वजन वेट पुछा जाएगा भाल तो डेड़ केजी का होता है यक्रित का दूसरा नाम जो होगा इसको यक्रित को तो जीगर के नाम से भी जाना जाता है और यक्रित जो है उस सरीर के ताप को नियंतर्ण रखती है यक्रित में जमा क्या होता है यक्रित में जमा होता है पिता से अब प्रित स्रावीत कहां से होता है प्रित स्रावीत तो पिता से से और यक्रित में जो संचित विटामीन होती है संचित विटामीन उवसा में जो ब्रंसी विटामीन होती है उसी को संचित विटामीन मातना जाता है ए डी ए के ये सब यक्रित में संचित विटामीन पाई जाती है यक्रित किस रंग का होगा गहरा अलाल भुरा भार कितना होगा डेड़ के जी का इसका दूसरा नाम जिगर सरी के ताप को नियंतित रखती है यक्रित में उचा जायेगा जो जमा होता है वह पितासे होता कहां से स्रावित होता पितासे से और संचित विटामीन यक्रित में कौन पाउन होती है विटामीन ए डी ए के जो वसामी भुन से विटामीन होती है तो इस प्रकार से हो जायेगा अप्शन दूसरा यक्रित और स सरेर की सबसे बड़ी गरंती, सबसे बड़ी गरंती, तो आपका यक्रित होगा, सबसे बड़ी गरंती यक्रित होगा, नेश्ट देखिएगर, गुर्दे की काई को क्या काते हैं क्या होती है तो निफ्रान निफ्रान गुर्दे की काई को माना जाता है तोचा को रंग देने वाला पदार्थ है मेलानीन जो है वो तोचा के रंग को देगा यानि काला भुरा होना मेलानीन के कारण है RBC का व्याद नाम क्या है RBC का व्याद नाम इरिथो साइट है और RBC का जो मृत्तु कहां होती है पुछा जाएगा तो प्लिहीन में उत्तक kardhyan कादाथाए ग्लुकोमा और टे-क्रुमा ग्लुकोमा और टे-क्रुमा रुग किस अंग में होता है तो या नेत्र में होता है यानि मनुस्यों के आँख में गुलुकोमा और क्रोमा रोग होता है DNA के खुचकरता कौन है तो DNA के खुचकरता जेम्स वार्टसान जेम्स वार्टसान और फ्रांसिस क्रीक है यानि DNA के खुचकरता वार्टसान और क्रीक कहीं लिया रहेगा इसे आपकर देंगेगा नेश्ट देखिएगा कोसिदा का पावर हाउस का लाता है तो कोसिदा का पावर हाउस माइट्रो कांडिया को काल जाता है मैट्रो पंडिया कुस्का का पावर हाउस का लाता है सबसे मजबूत प्राकृत रेशा कौन सा है तो जो रेशम है उस सबसे मजबूत प्राकृत रेशा काल लाता है मनुस्यमी पसलियों की संख्या कितनी है तो मनुस्यमी पसलियों की संख्या 24 मानी जाती है सरी की सबसे मजबूत हड़ी कहां की होती है तो जान की होती है जान की हड़ी और उस हड़ी का नाम फीमर है RBC का लाल रंग क्या कारण है तो RBC का जो लाल रंग है वो हिमोगलमिन के कारण होता है हिमोगलमिन के कारण RBC का रंग लाल माना जाता है को उस्टिया का पाव रहुस मैट्रो कांडिया सबसे मजबूत प्रक्रप्टिक लिए सारे सम है मनुष्य में पसलियों की संख्या होती है 24 सरीर की सबसे मजबूत हड़ी कहां की होती है के डी फिमर और RBC का लाल रंग क्या कारण है तो हिमोगलमिन के कारण RBC का रंग लाल होता है आप संनने भारत वा चीन आप संनी भारत अफगनिस्तान आप संसी भारत पकिस्तान आप संडी भारत वा बांगलादेश नहीं रेड़ Cash इससे क्या पताच चलाए रेड बाने लाल लाल यहीं ब्लेड होता है उनका इस्ता किन्दो देसों के बीच है तो हो जाएगा भारत और पाकिस्तान इस प्रकार से आफ़ारों जाएगा दोस्तों C. भारत का चीन की बीच में कौम सी रेखा जानी जाती है तो माइक मोहन रेखा माइक मोहन रेखा भारत का और चीन की बीच में जानी जाती है और रेट एक रेखा किन दो देशों भारत और पकिस्तान नेश्ट देखिएगा भारत का सबसे पुरुई बिंदू कौम साथ भारत का सबसे पुरुई बिंदू उचाई दारा तो एक की बूतू होगा एक कहां पर पढ़ता है अवराचल प्रदेश अवराचल प्रदेश और अवराचल प्रदेश में सबसे पहले सुर्य दिखाई देता है भारत में भारत का सबसे पुरुई बिंदू कौम साथ है तो भारत का सबसे पुरुई बिंदू सरक्रीक सरक्रीक पढ़ता कहां पर आए तो गुजरात में भारत का सबसे उतरी बिंदू कौं सा है तो भारत का सबसे उतरी बिंदू इंदराकाल है इंदिरा काल जो जम्बू कस्रे में इस्तित है उसी का नाम भारत का सबसे उत्री बिंदू है भारत का सबसे दच्छी बिंदू कौन सा है तो भारत का सबसे दच्छी बिंदू इंदरा पॉइंट है इंद्रा पॉइंट और इसे पिगमेलियम पॉइंट भी कहते हैं या तमिलाडू में इस्थित है तमिल नाडू में इस्थित है पिगमेलियम पॉइंट क्या है तो पिगमेलियम पॉइंट भारत का सबसे दश्री बिंदू है और यहां तमिलनाडू में इस्तित है बारत का सबसे दच्छडी बिंदू दच्छडी बिंदू और यहां तमिलनाडू में इस्तित है तो भारत का सबसे पुर्वी बिंदू पुछा जाएगा की बुतु अरणाचन प्रदेश भारत का सबसे पच्छमी बिंदू सरक्रीक गुजराथ भारत का सबसे उत्री बिंदू तो इंद्रा का जंगो कस्मी भारत का सबसे दच्छी बिंदू इंद्रा पॉइंट भारत के किस राजी की सीमा सबसे ज़्यादा राजियों से लगती है तो भारत की उत्तर पदेश की सीमा पहले नौ राजियों से लगती थी और बरतमान में आठ राज और एक कंद्रसासित प्रदेश से लगती है तो उत्तर प्रदेश की है और कितने राजयों से लगती है बर्तमान में आठ राज adapt और एक किन्दर-शासीप्रदेश याऀन यूटी से लगती है आदम का पुल किन दो देशों के बाद चीत थैं तो आदम का पुल जो है वो भाराद और स्यलंका के वीच में कि इस्तित हैं कि बीश्टो की सबसे लंबी परवत सिंखला कौन सी है तो बीश्टो की सबसे लंबी परवत सिंखला एंडीज है अरवराचर प्रदेश का प्राचीन नाम क्या है तो अरवराचर प्रदेश का प्राचीन नाम नेफाट के नाम से अरवराचर प्रदेश को पहले जाना जाता था रेगुर मिट्टी किस मिट्टी को कहा जाता है तो रेगुर मिट्टी काली मिट्टी को कहा जाता है है और सबसे ज़्यादा यह महाराश्ट में पाया जाता है नेश्ट दिखिए गए प्रशन संध्या चार एराप के स्किन पर दच्छड एसिया का सबसे बड़ा मरुस्तल कौन सा है तो जो मरुस्तल है वो प्रित्वी का पाच्वां भाग उरास्तल भाग का गिरा हुआ है और दच्छड एसिया का सबसे जो मरुस्तल है वो थार का मरुस्तल है इसे भाग की भारती मरुष्थर भी कहा जाता है भारती मरुष्थर और दच्ड़ एसिया का सबसे बड़ा मरुष्थर है बड़ा मरुष्थर है मरुष्थर अस्तर मंडल के प्रिश्वी का कितना भाग गेरा है तो मरुष्थर अस्तर मंडल के प्रिश्वी का पाच्वाबाग पुरा भेरा हुआ है तो इस प्रकार से आफसर हो जाएगा तब च्छडए एसिया का तो हो जाएगा आफसर नम्मर एक था यहां सहारा मरुषतर 20 सबसे बड़ा मरुषतर है सारा मरुष्टर नेश्ट देखिएगा कुछ मात्पुण मरुष्टर कहां परिस्तित है गोवी मरुष्टर कहां परिस्तित है तो गोवी मरुष्टर मंगोलिया में परिस्तित है दस्क एक कावी मरुष्टर कहां परिस्तित है तो दस्क एक काविर मरुस्तर इरान की इस्तित है पेंटो गोनिया मरुस्तर कहां इस्तित है तो पेंटो गोनिया जो मरुस्तर है वो अर्जेंटीना में इस्तित है अर्जेंटीना में पेंटो गोनिया मरुस्तर इस्तित है तो अकला मकान मरुस्तर कहां इस्तित है है यह नित्क्राम का मरुष्था जो चीन अभ्लतेशिया में इस्तित है कालजारी मरुष्थ कहा इस्तित्त हैं बहुत समाना में है कला लागारतों सबसे बड़ा खालमा अब्शल तो चीली में सबसे बड़ा सीत मरुष्थल के नाम से एक्कामा मरुष्थल जाना जाता है निश्ट देखिए गर दुनिया का फिपड़ा काड़ाता है तो दुनिया का फिपड़ा जो अमें जान वर्षा बन है उसे का जाता है और यह अकेले पुरे दुनिया में 20% या अक्सियन देता है तो इसका हो जाएगा अमेजान वन वर्षा और इसे दुनिया का फिपड़ा करते हैं यह पूरे 20 प्रसत आक्सियन देता है राष्टी बन नीती कब लाग हुई थी तो राष्टी बन नीती 1988 में लाग हुई थी सुन्दरी नामक ब्रिक्ष कहां पाए जाते हैं तो सुन्दरी नामक ब्रिक्ष जो पाए जाते हैं वो पर्षिम मंगाल में पाए जाते हैं सुन्द्री नामक बीच पर्शिम मंगाल में पाई जाते हैं घुमादे सागर को लाल सागर से जुड़ने वाला जुड नहर है उसका नाम स्वेज नहर है स्वेज नहर गुमा के सागर और लाल सागर को जुड़ती है कि इन दो ग्रहों को सहुदर भाई कहा जाता है अरुण और वरुण को सहुदर भाई के नाम से जाना जाता है अरुण और वरुण दोनों सहुदर भाई के नाम से जाने जाते हैं